एक लोमडी एक दुश भेडिये के लिए काम करती थी वह भेडिया उससे ड़ा कर कहता मेरे लिए खाना लाओ नहीं तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा बैचारी लोमडी को उसके लिए कुछ न कुछ लाना पड़ता था एक दिन वह भेडिये के लिए मुर्गा और एक मचली लेकर आई परन्तु उसमें से वेडिया ने उसे एक भी टुपडा नहीं दिया एक दिन उसने एक गोधाम देखा जिसमें बहुत सी चीजे खाने की भरी हुई थी लोमडी और वेडिया दोनों ही एक छेद में से उस गोधाम में घुस गए लोमडी उस चेद में बैट कर खाने लगी वेडिया बहुत लालची था वह सब कुछ ठुश ठुश कर खाने लगा वह लोमडी से बोला यहां रखा मैं सब कुछ खा सकता हूँ खाते खाते उसका पेट मूटा हो गया अचानक से उस गोधाम का मालिक सोट सुनकर आ गया लोमडी तुरंग छेद से निकल कर भाग गई बैडिया मोटे पेट के कारण उस छेद से नहीं निकल पाया और गोधाम के मालिक ने उसे बहुत पीटा दोस्तों अक्सर लोग ज़्यादा के चक्कर में